दोस्तों आज मैं आप सभी लोगों को computer की बेसिक जानकारी सिखाने वाला हूं। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनको ये बिल्कुल भी नहीं पता है कि आपके computer या फिर laptop में कितना जीबी रैम है, कौन सा प्रोसेसर है और कौन सा विंडोज़ डला हुआ है और कौन सी जनरेशन का जो प्रोसेसर है। ये सारी जानकारियाँ आपको नहीं होती हैं और ख़ास तौर पर उन लोगों को नहीं होती हैं जो computer अभी सीख रहे हैं। तो अगर आपको जो है इसके बारे में जानकारी नहीं है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरा कंप्लीट सिखाने वाला हूं कि आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपके computer या फिर laptop में या फिर किसी दूसरे के computer या फिर laptop की जानकारी आप कैसे पता कर सकते हैं कि उसके laptop में कितना जीबी रैम है, कौन सा प्रोसेसर है और कौन सा विंडोज़ डला हुआ है, कौन सी जनरेशन का प्रोसेसर है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. आपके computer में या फिर laptop में कितना जीबी रैम है, कौन सा विंडोज़ डला हुआ है, कौन सा प्रोसेसर है, ये सारी जानकारी के लिए आपको जो है अपने computer में जो है कंट्रोल पैनल की सेटिंग में जाना होगा। सबसे पहले तो आप उस computer या फिर laptop को खोल लीजिए जिसमें आप ये सारी डिटेल देखना चाहते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ये जो स्टार्ट बटन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप इस पर भी क्लिक करके सर्च कर सकते हो या फिर नीचे की साइड में ही आपको एक सर्च का ऑप्शन दिखा जाता है, यहाँ पर भी आप क्लिक करके सर्च कर सकते हो। यहाँ पर आपको सिर्फ लिखना है कंट्रोल पैनल। जैसे ही आप कंट्रोल लिखना स्टार्ट करोगे नीचे computer आपको खुद बता देगा क्या आप कंट्रोल पैनल ओपन करना चाहते हो या फिर आप पूरा कंट्रोल पैनल लिख दोगे फिर भी ये आ जाएगा। इसके बाद जो है आपको इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको इस तरीके से कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। अगर आपको इस तरीके से इंटरफेस दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको ये जो व्यू बाय लिखा हुआ है इसमें आना है, कैटेगरी वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है ना। हो सकता हो आप में लार्ज आइकन और स्मॉल आइकन सेलेक्ट हो, लेकिन आप जो है जब कैटेगरी पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लोगे तो इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम एंड सिक्योरिटी का, आपको जो इस पर क्लिक करना है। जब आप उस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो इसके बाद आपको इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, सिस्टम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये देखिए एक सिस्टम का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप उस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो इसके बाद थोड़ी सी लोडिंग होगी। इसके बाद आपके सामने आपके computer या फिर laptop की सारी डिटेल कुछ इस तरीके से आ जाती हैं। जैसे कि आप मेरे computer का जो है सारी डिटेल यहाँ पर देख सकते हो। मेरे डिवाइस का नाम desktop S A twenty V C T है और मेरा प्रोसेसर जो है ट्वेल्थ जनरेशन का Intel core i five processor है और मेरा जो रैम है एट जी बी रैम है, जिसमें जो है seven point eight two usable है। और इसके बाद डिवाइस नेम देख सकते हो, इसके बाद प्रोडक्ट आईडी देख सकते हो, इसके बाद सिस्टम नेम यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके बाद नीचे की साइड में आओगे तो एडिशन देख सकते हो, विंडोज़ का इलेवन प्रो वर्जन मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ और वर्जन भी आप देख सकते हो नीचे दिया है। इंस्टॉल डेट आप देख सकते हो कब ये इंस्टॉल हुआ था। सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। तो इस तरीके से आप जो है किसी के computer में या फिर laptop में उसके computer की पूरी की पूरी डिटेल को देख सकते हो, कितना जीबी रैम है, कौन सा प्रोसेसर है, कौन सा विंडोज़ डला हुआ है, कब का विंडोज़ डला हुआ है, ये सारी चीज़ें पूरी डिटेल आप देख सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।
ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।